Dear Student, आज के क्लास में फिर हम आप लोगों के सामने एक नया प्रैक्टिस सेट लेकर के आए हुए हैं और इसका पहला क्वेश्चन है, धन विधेयक पेश किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, धन विधेयक केवल और केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। और इस जो धन विधेयक की परिभाषा दी गई है, ये धन विधेयक की परिभाषा आपका संविधान के अनुच्छेद 110 में प्रदान की गई है और इसी 110 के अंतर्गत आपका धन विधेयक केवल और केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का गठन कब किया गया? तो उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का गठन 1972 में किया गया था। और इसी 1972 उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का जो गठन हुआ था उसका डेट है आपका 25 जुलाई 1972। और 25 जुलाई 1972 को बेसिक शिक्षा परिषद अधिनियम का निर्माण भी किया गया और इस अधिनियम में आपका सन 2000 में हाल फिलहाल में आपका संशोधन भी किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में, निम्नलिखित देशों में ताशकंद किसकी राजधानी <clears throat> है? तो ताशकंद जो है आपका आंसर हो जाएगा उज्बेकिस्तान। और इसी उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है? ताशकंद। और इस उज्बेकिस्तान की मुद्रा भी आप लोग नोट कर लीजिए, मुद्रा का नाम जो है वो है आपका सोम। अगला, करागम कहाँ का लोक नृत्य है? करगम या करागम दोनों एक ही है। तो ये करा-, करगम जो है आपका तमिलनाडु का लोक नृत्य है। और ये ग्रामीण नृत्य जो होता है वो आपका वर्षा देवी, वर्षा देवी इनकी कौन मानी जाती हैं? मारी अम्मन। वर्षा देवी कौन है? मारी अम्मन। और नदी देवी गगई अम्मन, नदी देवी जो हैं वो गगई अम्मन है। इन्हीं के उपलक्ष्य में आपका करगम नृत्य का आयोजन तमिलनाडु में किया जाता है। अगला क्वेश्चन कि मनुष्य के शरीर के किस अंग में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है? तो आंसर हो जाएगा आपका अस्थि मज्जा। और ये जो लिम्फोसाइट है ये अस्थि मज्जा में ही बनते हैं और रक्त लसिका ऊतक में ये पाए जाते हैं। ये इसके एक तरीके से दो मुख्य प्रकार होते हैं लिम्फोसाइट के, जिसमें बी और टी, और ये दोनों शरीर के प्रतिरक्षा प्रतिक्र-, प्रतिरक्षा के लिए जिम्मेदार माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन, अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन आपका लखनऊ में आयोजित किया गया था। लखनऊ अधिवेशन। अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम आयोजन अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो आंसर आपका हो जाएगा <clears throat> सी, कलकत्ता में। और ये 1936 में आपका अखिल भारतीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में स्वामी सहजानंद की अध्यक्षता में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया गया और इसका प्रथम अधिवेशन जो है वो कलकत्ता में न होकर के इसका प्रथम अधिवेशन आपका लखनऊ में किया गया था। अगला क्वेश्चन कि पीतल मिश्रण है, तो पीतल जो है वो तांबा और जस्ता का मिश्रण माना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। अगला क्वेश्चन, ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका संगीत। और इसी संगीत, इसका दूसरा टाइप का क्वेश्चन पूछता है कि संगीत का ऑस्कर पुरस्कार किसे कहा जाता है? तो संगीत का ऑस्कर पुरस्कार जो है वो ग्रैमी पुरस्कार को कहा जाता है। और ग्रैमी पुरस्कार का संबंध किससे है? तो ये आपका संगीत से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन कि बारूद डायनामाइट का आविष्कार निम्न में किसने किया? तो बारूद या डायनामाइट का आविष्कार करने वाले जो व्यक्ति हैं वो हैं आपके अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबल। और इसी अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबल के द्वारा आपका बारूद या डायनामाइट का आविष्कार किया गया था। और इसका ईयर अगर आप लोग नोट करना चाहें तो ईयर हो जाएगा आपका अट्ठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन कि ऑपरेटिंग सिस्टम की उस क्षमता को क्या कहा जाता है जो कि सिंगल प्रोसेसर का उपयोग करते हुए सिंगल कंप्यूटर सिस्टम में एक ही समय में दो से अधिक प्रोग्रामों को संचालित करने के लिए सक्षम बनाता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा मल्टीटास्किंग। इसका आंसर मल्टीटास्किंग। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में 1861 में पुलिस एक्ट अनुपालन में आने के पश्चात किस वर्ष पुलिस महानिरीक्षक पद का सृजन किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अट्ठारह उसके बाद से बारहवां क्वेश्चन कि वन अरेंज्ड मर्डर उपन्यास निम्नलिखित में किसके द्वारा लिखी गई थी? तो वन अरेंज्ड मर्डर जो पुस्तक है वो आपका चेतन भगत के द्वारा लिखी गई एक उपन्यास है। इसके अलावा चेतन भगत जो है वो और भी पुस्तक लिखे हुए हैं, उसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। चेतन भगत जो हैं ये बहुत बड़े राइटर हैं और इनकी पुस्तक में वन अरेंज मर्डर है। इसके अलावा और भी इनके पुस्तकों का नाम परीक्षा में पूछ सकता है। तो इनका एक है फाइव पॉइंट, उसके बाद से some one night at the call centre, the three mistakes of the my life, ये सभी किताबें जो हैं वो चेतन भगत के द्वारा लिखी गई हैं। तेरहवां क्वेश्चन कि एडमिरल कप का संबंध किससे है? तो एडमिरल कप का संबंध आपका नौकायन से है। और ये जो नौका दौड़ होती है ये भारत में आपका उन्नीस सौ सत्तावन से स्टार्ट की गई थी। और इसी नौका दौड़ से संबंधित कप कौन सा है? तो आपका एडमिरल कप है।
अगला क्वेश्चन कि उस स्थान का नाम बताएं जहां बौद्ध बौद्धों की मान्यता के अनुसार गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु का परिनिर्वाण प्राप्त किया। तो आंसर हो जाएगा आपका कुशीनगर। और इसी कुशीनगर में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी और इसी मृत्यु की घटना को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। इसी तरीके से इनकी और भी घटनाएं जो घटित हुई थी उससे भी आपका क्वेश्चन उठ जाता है कि जब महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई तो उसे किस नाम से जाना जाता है। तो ज्ञान की प्राप्ति को संबोधि नाम दिया गया। और उसके बाद से ज्ञान प्राप्ति के पश्चात जब इन्होंने अपना पहला उपदेश दिया सारनाथ में तो इसे धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से संबोधित किया गया, धर्मचक्र प्रवर्तन। और जब इन्होंने गृह त्याग किया था तो इस गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। और अंततः इनको कुशीनगर में इनको मृत्यु की प्राप्ति हुई जिसे महापरिनिर्वाण के नाम से संबोधित किया गया। अगला क्वेश्चन कि लोकसभा में सदस्यों द्वारा निजी विधेयक पेश करने की सूचना अवधि कितनी है? तो आंसर हो जाएगा आपका एक माह। सोलहवां क्वेश्चन कि 28 जुलाई से 8 अगस्त 2021 तक जापान के टोक्यो के किस क्रम के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन किया गया? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बत्तीसवां ओलंपिक। और इसी बत्तीसवें ओलंपिक का आयोजन आपका 2021 में टोक्यो जापान में किया गया था। और इस बत्तीसवें ओलंपिक पे और भी बहुत सारे क्वेश्चन बनने की संभावना है, जिसका मैं फुल वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करा चुका हूँ, जिसमें कुछ छोटी मोटी जानकारी दे देते हैं, जिसमें आपका इस बत्तीसवें ओलंपिक खेल में प्रथम स्थान जो प्राप्त हुआ वो किसको हुआ था? तो वो यूएसए को प्राप्त हुआ था। और यूएसए ने उनतालीस स्वर्ण, इकतालीस रजत और तैंतीस कांस्य के साथ कुल 113 पदक हासिल करके पदक तालिका में अपना प्रथम स्थान रखा था। अब भारत के संबंध में अगर पूछता है तो भारत बत्तीसवें ओलंपिक खेल में अड़तालीसवां स्थान प्राप्त किया और ये कुल सात पदक जीता था, जिसमें आपका एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य जीत करके सात पदक हासिल करके ये विश्व स्तर पर या इस ओलंपिक में अड़तालीसवां स्थान प्राप्त हुआ प्राप्त किया, जिसमें कि आपका एकमात्र स्वर्ण पदक जीतने वाले व्यक्ति कौन थे? तो भाला फेंकने वाले नीरज चोपड़ा। अगला क्वेश्चन कि मोटर गाड़ियों में साइड की वस्तुओं को देखने के लिए मोटर गाड़ियों में साइड की वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त दर्पण होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका उत्तल दर्पण। और ये जो उत्तल दर्पण द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वो आभासी, सीधा और वस्तु से छोटा बनता है, इसी वजह से मोटर गाड़ियों में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है।
अगला क्वेश्चन कि किस राज्य में ड्री त्यौहार मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका अरुणाचल प्रदेश। और इसी आपातानी जनजाति के द्वारा अरुणाचल प्रदेश में एक जनजाति पाई जाती है जिसका नाम है आपातानी जनजाति, और इसी आपातानी जनजाति के द्वारा अरुणाचल प्रदेश में ड्री त्यौहार मनाया जाता है जो उर्वरता से संबंधित है। उन्नीसवां क्वेश्चन कि संयुक्त राष्ट्र के पांच स्थायी सदस्य कौन-कौन से हैं? तो इसका तो हम ट्रिक भी आप लोगों को प्रोवाइड कराए हैं, और ये ट्रिक है A B C F R, यानी कि ए से क्या हो गया अमेरिका, बी से ब्रिटेन, सी से चाइना, एफ से फ्रांस, आर से आपका रूस। तो इस तरीके से इस ट्रिक के आधार पर आपका आंसर हो जाएगा बी। और ये सभी स्थायी सदस्य हैं, जबकि सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? दस है। अगला क्वेश्चन कि निम्न में कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है? तो प्राथमिक क्षेत्र में आपका आ जाता है कृषि, और ये कृषि एवं कृषि से संबंध जो भी गतिविधियां होती हैं वह अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र माना जाता है। इस क्षेत्र के अंतर्गत कृषि कार्य हो गया, पशुपालन हो गया, मछली पालन हो गया, ये सभी प्राथमिक क्षेत्र की श्रेणी में शामिल किए गए हैं। अगला क्वेश्चन कि माउंट किलिमंजारो में स्थित एक निष्क्रिय ज्वालामुखी है। तो माउंट किलिमंजारो में स्थित जो निष्क्रिय ज्वालामुखी है वो कहाँ स्थित है? तो आपका तंजानिया में स्थित है। अगला क्वेश्चन कि लंबी कूद के दौरान एक एथलेटिक, एक एथलीट कूदने से पहले दौड़ता है, ऐसा करना, ऐसा करना आपका किस कार्य के लिए प्रेरित करता है? तो एक तरीके से इसका आंसर हो जाएगा आपका उसका संवेग बढ़ाता है। तो इसमें होता यह है कि किसी वस्तु का द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को उस वस्तु का संवेग कहते हैं। इसीलिए लंबी कूद के दौरान एक एथलीट एथलीट जो होता है कूदने के पहले दौड़ता है ताकि उसका वेग बढ़ जाए। अगला क्वेश्चन कि मेरठ, मेरठ छावनी में अठारह सौ सत्तावन के सैनिक विद्रोह की शुरुआत कब हुई थी? तो मेरठ छावनी में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत 10 मई अठारह सौ सत्तावन को की गई थी और इसी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम सशस्त्र विद्रोह के रूप में जाना जाता है, जिसे सिपाही विद्रोह भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन कि मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ है? तो सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्रों का सह अस्तित्व होना चाहिए। तो इस तरीके से आपका सी आंसर सही है। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में बंगाल की खाड़ी वाले मानसून को किस नाम से जाना जाता है? तो आंसर हो जाएगा दक्षिण पश्चिम मानसून।
अगला क्वेश्चन कि किसको पर्ल सिटी के नाम से जाना जाता है? तो आपका तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद को आपका पर्ल सिटी के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर हीरा और मोती का व्यापार का विश्व स्तर पर केंद्र स्थापित किए गए हैं। सत्ताईसवां क्वेश्चन, ये आपका पांच विकासशील देशों के हाल में ही बनाए गए अंतर्राष्ट्रीय ब्रिक्स में कौन से देश शामिल हैं? तो ब्रिक्स की स्पेलिंग होती है B R I C S, B R I C S. तो बी फॉर ब्राज़ील हो गया, आर फॉर रूस हो गया, I for India हो गया, सी फॉर चाइना हो गया और एस फॉर साउथ अफ्रीका। और यही पहले किस नाम से जाना जाता था? तो ब्रिक के नाम से जाना जाता था, जिसकी स्पेलिंग है बी आर आई सी। लेकिन 2010 के बाद से आपका इसमें एस यानी कि साउथ अफ्रीका को क्या कर दिया गया, शामिल किया गया। तो इस तरीके से ब्रिक्स से अब ये कौन सा रूप ले लिया, ब्रिक्स का रूप ले लिया। तो इस हिसाब से आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो इस हिसाब से आपका आंसर ये हो जाएगा ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं? तो आंसर हो जाएगा आपका सोनभद्र। जबकि न्यूनतम वन क्षेत्र भी पूछता है तो न्यूनतम वन क्षेत्र का जो एरिया है वो उत्तर प्रदेश में भदोही में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन कि भारत के पहले अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो आंसर हो जाएगा आपका नई दिल्ली। और इसी भारत के पहले अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान की स्थापना नई दिल्ली में की गई और इसका ईयर है आपका 2016। अगला क्वेश्चन कि यूरोपीय संघ की साझी मुद्रा को क्या नाम दिया गया है? तो यूरोपीय संघ की साझी मुद्रा आपका यूरो है। और मुद्रा से रिलेटेड भी क्वेश्चन आप अपने लिए देख लीजिएगा, क्योंकि मुद्रा से रिलेटेड क्वेश्चन आने की संभावना बनती है। मतलब देश, राजधानी और मुद्रा, उसके साथ साथ विश्व के पांच ऐसे देश हैं जिनकी मुद्राओं का अपना पहचान चिन्ह है, जिसमें भारत भी शामिल है। और भारत की मुद्रा प्रतीक चिन्ह का निर्माण जो है डी उदय कुमार के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन कि राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा हैदराबाद। अगला क्वेश्चन कि निम्न में कौन सा जानवर मुकुलन बडिंग द्वारा पुनरुत्पादित करता है और पुनर्जनन कार्यान्वित कर सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका हाइड्रा। हाइड्रा की जो प्रजनन क्रिया होती है वो अलैंगिक जनन से होती है और इसके शरीर के अनेक, इसके शरीर जो हैं वो अनेक टुकड़ों में विभाजित हो जाते हैं और यही विभक्त भाग वृद्धि करके नए जीव के रूप में विकसित होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका हाइड्रा।
अगला क्वेश्चन कि पंडित दीनदयाल पशु चिकित्सा पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका मथुरा। और इसी मथुरा में दीनदयाल पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। और इसकी स्थापना किस वर्ष की गई? तो अक्टूबर 2001 में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन कि 2021 में किसे भारतीय रिजर्व बैंक का चौथे डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर हो जाएगा आपका टी रविशंकर। जबकि अभी 26 जून 26 जून 2023 को एक नए डिप्टी गवर्नर की नियुक्ति की गई, जिसका नाम है आपका स्वामीनाथन जानकी राजन। नोट कर लीजिएगा इसको, स्वामीनाथन जानकी राजन, जिनकी नियुक्ति कब की गई? तो इनकी नियुक्ति 26 जून 2023 को किया गया। अगला क्वेश्चन कि सिंध पर विजय प्राप्त करने वाला अरब सेनापति का नाम बताएं। तो सिंध पर विजय प्राप्त करने वाला जो सफल अरब सेनापति था वो था मोहम्मद बिन कासिम। और इसी मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा 712 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया गया और इस आक्रमण में यह सफल हुआ। इसके पहले सिंध के, सिंध पर आक्रमण करने वाले और भी सेनापति थे, जिसमें अब्दुल्ला और शर्दुल थे, लेकिन इनका सफल आक्रमण नहीं माना जाता है। मोहम्मद बिन कासिम भारत पर आक्रमण करने वाला पहला सफल अरब मुस्लिम शासक के रूप में या सेनापति के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन कि इनमें कौन सी मिट्टी नदियों द्वारा निर्मित होती है? तो निम्न में कौन सी मिट्टी जो है वो नदियों द्वारा निर्मित होती है? तो आंसर हो जाएगा आपका जलोढ़ मृदा। और ये जलोढ़ मृदा जो है ये भारत के कुल क्षेत्रफल लगभग 40% भाग पर पाई जाती है। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में मिट्टी के खिलौने का उद्योग कहाँ केंद्रित है? तो आंसर हो जाएगा आपका आगरा में। जबकि कानपुर को चर्म, चर्म नगरी के नाम से जाना जाता है, बरेली को झुमका नगरी के नाम से जाना जाता है और जबकि आपका मेरठ को क्रांति नगरी के नाम से जाना जाता है। और खिलौना उद्योग के लिए आपका आगरा फेमस है। लास्ट आपका उनतीस अड़तीसवां क्वेश्चन कि वन्य जीव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो वन्य जीव सप्ताह जो है वो 2 से 8 अक्टूबर के मध्य प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और इसका जो आयोजन किया गया था पहली बार वो 2020 में इसका पहली बार आयोजन किया गया था। तो इस तरीके से ये हमने आप लोगों को एक सेट और प्रोवाइड करा दिया और इसको अच्छे तरीके से आप लोग देख लीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.